नमस्ते है जी, मैं हूं Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दिवाली आ गई है और आप सबको Lakshmi Potli को लेकर बहुत सारे सवाल हैं, तो आज मैं Lakshmi Potli को लेकर बहुत सारे जवाब आपको देने वाला हूं। महालक्ष्मी पोटली 42 दुर्लभ जड़ी बूटी और अमूल्य घटक को मिलाकर के बनाया गया है। ये घटक कौन-कौन से हैं इसके बारे में मैंने कंप्लीट वीडियो यूट्यूब में बना करके रखा हुआ है, आप घर में भी इसे बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है या आप उतना अपने आप को काबिल नहीं मानते हैं तो किसी, या आप समय नहीं निकाल पा रहे हैं तो किसी अच्छे हीलर से या किसी योग्य गुरु से आप हील करा करके अपनी Lakshmi Potli प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि इसे हील करना तो पड़ता ही है और इन सारे दुर्लभ जड़ी बूटियों को खोज कर लाना भी अपने आप में एक काम होता है। लेकिन क्या इसे केवल दिवाली में ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या इसे दिवाली में ही स्थापित कर सकते हैं? जी ऐसा नहीं है। साल में 4 बार आप इसकी स्थापना कर सकते हैं। दिवाली, फिर तुलसी विवाह जिसे हम छोटी दिवाली कहते हैं। तीसरा, गुरु पूर्णिमा में आप इसे स्थापित कर सकते हैं, कार्तिक पूर्णिमा में आप इसे स्थापित कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने जन्मतिथि, जब आपका डेट, अपना आपका बर्थडे है, उस दिन इसे आप अपने घर ला सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं। अपने घर के किसी परिजन के बर्थडे पे आप इसे स्थापित कर सकते हैं। अपने बच्चे या अपने घर के कोई बुजुर्ग सदस्य, सदस्य हैं उनके जन्मतिथि पर आप स्थापित कर सकते हैं। किसी की पुण्यतिथि पर भी आप इसे स्थापित कर सकते हैं। ऐसे कुछ ऐसे दिन होते हैं जब आप इसे स्थापित कर सकते हैं। तो केवल दिवाली के लिए आप परेशान ना हो, दिवाली के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोग बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ कॉल कर रहे हैं और हमसे ये Lakshmi Potli चाह रहे हैं, मांग रहे हैं, लेकिन बेटा सबको ये इतनी जल्दी उपलब्ध नहीं कराया जा पाएगा ना, तो आप परेशान मत हो। ये मत सोचो कि Dhairyawan के यहाँ से Lakshmi Potli हमें नहीं दे रहे हैं, तो आप परेशान <laughs> मत हो, दे रहे हैं, जब जिन तक पहुँच पा रहा है पहुँच पा रहा है, क्योंकि इस दिवाली को भी बहुत कम समय है और आप लोग बहुत डिमांड बहुत ज़्यादा है इसकी, सबको अपने घर में चाहिए। तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि दिवाली में अगर ये नहीं है आपके पास या दिवाली तक आप इसे प्राप्त नहीं कर पा रहे हो किसी भी कारण से, तो आप छोटी दिवाली में इसे प्राप्त कर सकते हो। और जैसा कि मैंने बताया, कार्तिक पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा है, बहुत शुभ शुभ दिन साल में आते हैं माँ लक्ष्मी जब आप पर अपनी कृपा बरसाती है। और इसमें जो अमूल्य घटक जो डले हुए हैं वो वैसे ही इतने अच्छे हैं कि माँ लक्ष्मी की कृपा इन पर बरसती ही है। आप लक्ष्मी माता को ये भेंट दे करके आप वैसे भी उन्हें प-, प्रसन्न करते ही हैं। वैसे तो वो महालक्ष्मी सब कुछ उनका ही है, उन्हें आप क्या ही दे लेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें होती है जो आप दे करके किसी अपने भाव को दिखा पाते हैं और माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर पाते हैं, क्योंकि ये उन्हें प्रिय है। दूसरा और बहुत ही कीमती सवाल है कि एक साल तक इसका आपको पूजन करना है, अपने इस पूजन स्थल में रखना है, इन, इनका, इनकी आराधना करनी है, उसके बाद इसे क्या करना है? इसका जवाब ये है कि इसके जो जड़ी बूटी हैं उन्हें विसर्जित कर देना है, किसी बड़े या बड़े पुराने पेड़ के नीचे रख देना है ले जा कर के, या बहते हुए जल में विसर्जित कर देना है। और इसमें जो रत्न है, जैसे कि इसमें जो हीरा है, चांदी है, ये जो रत्न है उसे पूजन स्थल में आप रख सकते हैं और हमेशा पूजा कर सकते हैं, या फिर इसे वापस आप गला करके फिर से नया बनवा सकते हैं, क्योंकि अगली बार एक साल पूरा होने पर इसे फिर से तैयार करना होता है। तो ये एक प्रथा है, एक रिवाज है जिसके तहत गुरु शिष्य परंपरा में ये चला आ रहा है। ये ऐसे ही है क्योंकि एक साल तक इसकी महिमा होती है, क्योंकि इसमें बेटा जो जड़ी बूटी होते हैं वो पुराने होकर सड़ते भी हैं, ख़राब भी तो होते हैं ना, इसलिए। तीसरा सवाल है, क्या इसे खोल कर देख सकते हैं? नहीं बेटा, खोल के नहीं देखना है। खोल के वो इंसान देख सकता है जिसके नाम के लिए, मतलब कहने का मतलब ये किसी एक के नाम के लिए आ रहा है। जैसे आप इसको अपने लिए मंगाए हो तो आप नहीं खोलोगे, आप अपने घर के किसी दूसरे सदस्य से खोला के दिखा सकते हो, चेक करा सकते हो कि इसमें क्या क्या चीज़ें डली हुई है, जो बताई गई वो सारी चीज़ें डली है या नहीं। अगर मन में ऐसा है तो बिल्कुल चेक करा लेना चाहिए, लेकिन कोई और करे, आप ना करें। और किसी और के लिए मंगवाया है तो आप कर लें, ठीक है। ये भी बहुत अच्छा सवाल था आपका। चौथा सवाल है कि इसमें जो एक डायमंड मिला है आपको, वो डायमंड को क्या रत्न की तरह गले में धारण कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, गले में धारण कर सकते हैं, उंगली में धारण कर सकते हैं, आप इसे कान में पहन सकते हैं। छोटा सा तो है, प्यारा सा है। इसका उपयोग होने के बाद उस रत्न को अपने घर में किसी को भी पहना सकते हैं, खुद भी पहन सकते हैं, में कोई मना ही नहीं है। इसमें लक्ष्मी और गणेश जी की छोटी छोटी प्यारी प्यारी मूर्तियाँ हैं, तो उसे भी पेंडेंट बना करके आप पहन सकते हैं, इसमें भी कोई मना ही नहीं है। इसमें एक हिमशिला है, इससे आप इसका उपयोग होने के बाद उसे ठंडा नहीं करना, वो भी रत्नों में आता है, तो उससे आप या तो पूजन स्थल में रख सकते हैं या तो अपने ध्यान में उसका उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि हिमशिला को हाथों में रखकर जब ध्यान करते हैं तो आपकी हिमशिला मतलब स्फटिक क्वार्ट्ज, आपकी सारी ऊर्जा से वो वाइब्रेट होता है, वो बैटरी की तरह काम करता है। स्फटिक के बारे में भी मैंने बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, तो आप देखिएगा ज़रूर, समझिएगा ज़रूर। तो ये सारी महिमा है महालक्ष्मी पोटली की, जिसे आपको अपने घर स्थापित करना चाहिए। ये बहुत अच्छी चीज़ है, तो परेशान मत होइए, आराम से रखिए, आराम से अपनी Lakshmi Potli को तैयार कीजिए। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। माँ लक्ष्मी की कृपा सदा आप पर बरसती रहे और अपनी हीलिंग प्रैक्टिस अच्छे से करते रहें, क्योंकि आपके कर्म ही आपको ऊंचा उठाते हैं। आशा करता हूँ Lakshmi Potli से जुड़ा ये बहुत ज़रूरी बात आपको समझ में आया होगा। आने वाले अध्यायों में बहुत सारी चर्चा करेंगे, तब तक के लिए नमस्ते है जी।